हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने चैनल Defence Tutor में। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे coast guard Navik Gd के रिगार्डिंग स्टेज वन सेक्शन टू के मैथमेटिक्स के चैप्टर इंडेफिनिट इंटीग्रल के पार्ट थ्री को। इस वीडियो सीरीज में हम आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की सीरीज दे रहे हैं और आपको इस इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के सीरीज से आपको जो भी कंसेप्ट सामने निकल के आ रहे हैं वो सभी कंसेप्ट आपको इंपॉर्टेंट है आपके एग्जामिनेशन के लिए। सो सारे क्वेश्चंस और सारे कंसेप्ट को ध्यानपूर्वक पढ़िए, ध्यानपूर्वक देखिए और उनको मेमोराइज करके रखिए ताकि आपके एग्जामिनेशन में इन सभी क्वेश्चन से रिलेटेड क्वेश्चंस बने तो आप उसको बना सके। तो चलिए बढ़ते हैं इस वीडियो लेक्चर्स की ओर और आपको बता दें कि इन वीडियोस के pdf को डाउनलोड करने के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिए जाएंगे, लिंक पर क्लिक करके सभी pdf को डाउनलोड कर सकते हैं या फिर आप सिंपली telegram channel को ज्वाइन कर लीजिएगा, आपको telegram channel पे सभी pdf की लिंक provide करवा दिए जाएंगे। तो चलिए बढ़ते हैं अपने इस वीडियो लेक्चर्स की ओर। पहले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। पहला क्वेश्चन आप यहाँ पे देख सकते हैं। पहला क्वेश्चन में लिखा जा रहा है कि integration of root under one plus cos two x into d x, ठीक है। तो integration of root under one plus cos two x into d x का आपको integration करना है। तो आपने पहले भी पढ़ा है और हमने आपको सिखाया था प्रीवियस वीडियोज में कि आप one plus cos two x को क्या लिख सकते हैं, ठीक है। तो one plus cos two x का फॉर्मूला हमने आपको बताया था जो कि होता है किसके बराबर, टू इंटू प्लस है तो किसके बराबर होगा, कॉस के बराबर होगा, तो two into cos square x रहेगा। यदि यहाँ पे माइनस रहता तो माइनस के लिए हमने आपको क्या किया था, माइनस रहता है तो साइन लगाना होता है, ठीक है। तो क्या हो जाता है, two into sine square x. तो यही याद करने का तरीका हमने आपको बताया था कि प्लस रहेगा तो माइनस रहेगा तो क्या करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे प्लस वाला है तो हम क्या करेंगे, प्लस का साइन ले लेंगे। तो integration ऑफ रूट अंडर, ठीक है, integration ऑफ रूट अंडर, चलिए मार्कर को थोड़ा सा चेंज कर लेते हैं। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, integration of root under one plus cos two x into d x, ठीक है। तो one plus cos two x जब डाल देंगे टू इंटू क्या डालेंगे, two into cos square x, ठीक है। Two into cos square x हमने डाल दिया यहाँ पे। फिर integration रूट टू आपका बाहर आ गया और root under cos square x को क्या लिख सकते हैं आप, कॉस एक्स लिख सकते हैं, इंटू डी एक्स हो जाएगा। तो रूट टू आपका बाहर आ जाएगा, integration of cos x into d x. Cos x का integration क्या होता है बताइए, कॉस एक्स का integration होता है साइन एक्स, ठीक है। क्या होता है, साइन एक्स होता है, वो भी प्लस में। तो रूट अंडर कॉस एक्स का हो जाएगा, क्या हो जाएगा, साइन एक्स हो जाएगा और प्लस में कांस्टेंट ऑफ integration सी लगेगा। क्यों, क्योंकि ये क्या है आपका इंडेफिनिट इंटीग्रल है। तो आंसर हो जाएगा root two sine x plus c. Answer match कीजिए, option number C is the correct answer. देखिए हम आपको जल्दी आपको इंडेफिनिट इंटीग्रल के भी लेक्चर्स को स्टार्ट करेंगे। ये आपका लास्ट लेक्चर रहेगा, डेफिनेट सॉरी आपका ये लास्ट लेक्चर रहेगा इंडेफिनिट इंटीग्रल, और जस्ट ही हम आपको इसके बाद डेफिनेट इंटीग्रल को स्टार्ट करेंगे। सो पहले इस वीडियोस को खत्म करने के बाद नेक्स्ट आपका जो टॉपिक रहेगा, नेक्स्ट आपका जो वीडियोज़ रहेगा वो आपके डेफिनेट इंटीग्रल पे रहेंगे, ठीक है। तीन वीडियोस हमने आपको दे दिया इस वीडियोस को मिलाकर, तो आप सभी वीडियोस को जाकर देखिए। आपके लिए प्लेलिस्ट हमने बना दिया है। पहले हमने आपको एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव्स के तीन लेक्चर्स को कवर किया था और ये आपका इंडेफिनिट इंटीग्रल चल रहा है, ये भी आपके तीन लेक्चर में कवर हो जाएंगे और then फिर डेफिनेट इंटीग्रल की ओर बढ़ेंगे। पहले हमारा यही टारगेट रहेगा कि सारे कैलकुलस को खत्म किया जाए, then फिर और भी जो भी टॉपिक्स है उनकी ओर बढ़ा जाए। सारे मैथमेटिक्स के चैप्टर्स जैसे ही खत्म होते हैं फिर हम नेक्स्ट सीरीज को चलाएंगे और उसमें भी आपको अच्छे खासे लेवल ऑफ क्वेश्चंस को बताएंगे। पैरेलली आपके कंसेप्ट लेक्चर भी चल रहे हैं मैथमेटिक्स के, तो कंसेप्ट लेक्चर को जाकर आप अच्छे से वहाँ पे देखिए, ठीक है। डीवी के रिगार्डिंग भी मैथ्स जल्दी से आ जाएंगे, सो परेशान होने वाली बात बिल्कुल नहीं है, ठीक है। सो आपको जैसे जैसे लेक्चर दिया जा रहा है वैसे वैसे आप टाइम टू टाइम देखते चले ताकि आप पीछे ना रह जाए, ठीक है। अब यहाँ पे क्वेश्चन है one minus cos two x, ठीक है। तो one minus cos two x हमने आपको बताया है कि टू इंटू क्या होता है आपका साइन स्क्वायर एक्स होता है और फिर इंटू में डी एक्स लगेगा, रूट टू आपका बाहर आ जाएगा और साइन स्क्वायर एक्स का क्या हो जाता है साइन एक्स हो जाता है, प्लस कॉस प्लस ये क्या हो जाएगा सॉरी इंटू में डी एक्स तो रहेगा ही, ठीक है। तो रूट टू हो जाएगा और साइन एक्स का क्या होता है minus times of cos x plus constant of integration c लगेगा, ठीक है। तो इसको थोड़ा अच्छे से लिख लेते हैं, minus times of root under two into cos x plus c. तो मैच कीजिए, ऑप्शन नंबर कौन सा है, B is the correct answer, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर क्या है हमारा, नंबर थर्ड। नंबर थर्ड में लिखा जा रहा है कि integration of e to the power x minus one upon one minus one upon e to the power x, ठीक है। इसका आपको integration आपसे पूछा जा रहा है, तो आप इसको कैसे कीजिएगा। तो हम इसको क्या कर सकते हैं, e to the power x को e to the power x रहने देंगे, इसमें से माइनस वन कटाएंगे और नीचे one minus e to the power minus x है ना, तो e to the power one minus x को हम ई टू द पावर इस तरह से one upon e to the power x भी लिख सकते हैं, ठीक है। आप स्वाभाविक सी बात है कि वन अपॉन एक्स को हम x to the power minus one लिख सकते हैं ना, उसी प्रकार से e to the power minus minus x को हम one upon e to the power x लिख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ से आपको हमने ये लिखा, आपको यहाँ पे डी एक्स लगा हुआ है। देन फिर हम इसको कैसे इंटीग्रेट कर सकते हैं, तो हम क्या करेंगे, इस नीचे वाला वैल्यू जो है, इस नीचे वाला वैल्यू, हम्म, एक काम करते हैं, एक काम करते हैं, इसको थोड़ा सा और सॉल्व करते हैं। तो ये आपका e to the power x minus one हो जाएगा और यहाँ पे क्या हो जाएगा e to the power x minus one और नीचे जो e to the power x रहेगा वो आपका e to the power x ऊपर चला जाएगा, फिर डी एक्स हो जाएगा। E to the power x minus one से e to the power x minus one cut जाएगा और यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका, यहाँ पे आपका हो जाएगा, यहाँ पे आपको हो जाएगा integration of e to the power x into d x. तो ये बहुत ही सिंपल हो गया है, integration e to the power x into d x का क्या हो जाएगा, e to the power x का integration e to the power x ही होता है, तो आंसर हो जाएगा e to the power x plus c, option number C is the correct answer, ठीक है। तो ये देख रहे हैं बिना काम के ये आपको कह सकते हैं कि अर्थमेटिकली आपको ये आपको उलझा के रखा था। हमने आपको पिछले वीडियोज़ में ही कहा था कि जो integration के क्वेश्चंस होते हैं उसमें आपको जनरली क्या करना पड़ता है, आपको ट्रिग्नोमेट्रिक के मदद से आपको उस फंक्शंस को सॉर्ट करना होता है या फिर आपको अलजेब्रा की मदद से उस फंक्शंस को सॉल्व करना होता है, सॉरी सॉर्ट करना होता है, और देन फिर सॉर्ट करने के बाद हम उसका क्या करते हैं, आपको इंटीग्रेट करते हैं। क्यों इंटीग्रेट करते हैं? क्योंकि integration के रिगार्डिंग हमारे पास कुछ ही फार्मूला मौजूद है और उन्हीं फार्मूला का यूज़ करके हम integration करना पड़ता है। तो सबसे पहले हमारा काम यही रहेगा कि हमारे जो गिवन क्वेश्चन है उसको उस फार्मूला के टर्म में लाया जाए और देन फिर उसको सॉल्व किया जाए, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर क्या है हमारा, integration of x square minus one upon x to the power four minus one, ठीक है। तो चलिए इसको इंटीग्रेट करते हैं। तो ऊपर हो जाएगा एक्स स्क्वायर माइनस वन और नीचे क्या है x to the power four minus one. तो इसको हम a square minus b square पे तोड़ेंगे तो एक हो जाएगा आपका एक्स स्क्वायर माइनस वन और दूसरा हो जाएगा x square plus one. X square minus one से एक्स स्क्वायर माइनस वन कट जाएगा, यहाँ पे हो जाएगा d x upon एक्स स्क्वायर या फिर d x upon integration of one plus x square into d x. ये one plus x square into d x किसका integration है आप बताइए तो, तो ये आपका किसका integration है, ये tan inverse x का है। तो यहाँ पे लिख देंगे हम simply tan inverse x plus constant of integration c. तो आंसर मैच करेंगे option number D is the correct answer. ठीक है, चलिए किसी को डाउट नहीं होना चाहिए। Then फिर भी डाउट होता है तो आप कमेंट बॉक्स में लिखिएगा। ये सभी बहुत सिंपल क्वेश्चन है। ठीक है, हमने कहा था आपको, आपको कंबाइंड क्वेश्चन देंगे। आपका जो सेकंड लेक्चर था उसमें हमने आपको अच्छे खासे क्वेश्चंस करवाए थे, और ये आपका जो थर्ड लेक्चर है इसमें आपको कंबाइंड क्वेश्चंस, अच्छे क्वेश्चंस भी मिलेंगे और नॉर्मल लेवल के भी क्वेश्चंस आपको मिलेंगे। ठीक है, नंबर फिफ्थ क्वेश्चन को पढ़िएगा। यहाँ पर लिखा जा रहा है integration of x upon x plus one into d x. ठीक है, हम इसे कैसे इंटीग्रेट करेंगे, तो देखिए हम इसको कैसे इंटीग्रेट करते हैं। ऊपर एक्स है तो हम क्या करेंगे, एक्स में से वन जोड़ देंगे और उसमें से वन घटा देंगे, और नीचे क्या करेंगे, एक्स प्लस वन लिख देंगे इंटू डी एक्स लिख देंगे। ठीक है, इससे कोई किसी को कोई प्रॉब्लम, इतना करने के बाद किसी को कोई प्रॉब्लम हो रहा है तो प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए हमारे अनुसार। क्यों? क्योंकि ये माइनस वन से प्लस वन कर जाएगा और फिर पहले की तरह आपका क्वेश्चन आ जाएगा। ठीक है, तो चलिए हमने ऐसा कर दिया। फिर क्या करेंगे, integration यहाँ पे अब हम क्या करेंगे, बारी बारी से इसको डिवाइड करेंगे। तो x plus one नीचे x plus one minus में one upon x plus one, ठीक है, इंटू डी एक्स। ठीक है, तो अब क्या हो चुका है आपका, अब ये हमारा ऐसा हो चुका है। Then फिर हम क्या करेंगे, integration लगाएंगे, ये आपका कट के वन हो जाएगा, तो ये आपका वन हो जाएगा प्लस माइनस हो जाएगा one upon x plus one into में क्या हो जाएगा, डी एक्स हो जाएगा। ठीक है, तो ये आपका integration of d x minus integration of one upon x plus one into d x. ठीक है, समझ रहे हैं आप। चलिए अब चलिए इसका क्या हो जाएगा, integration of D x का क्या होता है, सिंपल एक्स होता है, माइनस इसका क्या हो जाएगा बताइए, तो वन अपॉन एक्स प्लस वन है। देखिए वन अपॉन एक्स का आपने क्या पढ़ा है, वन अपॉन एक्स का आपने पढ़ा है integration क्या होता है बताइए, वन अपॉन एक्स का integration देखिए x to the power minus one है। ठीक है, तो वन अपॉन एक्स का integration क्या होता है, लॉग एक्स होता है। क्या होता है, लॉग एक्स, क्योंकि लॉग एक्स का डिफ्रेंसिएशन जो होता है वो आता है आपका वन अपॉन एक्स, और integration और डिफ्रेंसिएशन क्या होते हैं, एक दूसरे के अपोजिट होते हैं। ठीक है, तो वन अपॉन एक्स का integration क्या होता है, x plus one sorry log x हो जाता है। और यदि इस एक्स में हम वन जोड़ दे, ठीक है, यदि इस एक्स में हम वन जोड़ दे तो ये हमारा क्या होता है, लॉग एक्स प्लस वन हो जाता है। ठीक है, यदि इस one upon x plus one में हम क्या करें, अब एक्स को टू से मल्टीप्लाई कर दे या फिर किसी भी समथिंग क्वांटिटी ए से मल्टीप्लाई कर दे, तो हमारा जो कांस्टेंट ऑफ integration हो जाता है वो क्या होता है, log x plus one, sorry आपका होता है log a x plus one, यहाँ पे जगह नहीं है, चलिए इसको थोड़ा सा शॉर्ट में लिखते हैं, यहाँ पे लिखेंगे log a x plus one, ठीक है, log a x plus one upon क्या होता है आपका, ये जो कांस्टेंट क्वांटिटी ए होता है उससे हम क्या करते हैं, डिवाइड कर देते हैं। ठीक है, तो हम ऐसा करते हैं। तो ये आपका क्या होता है, integration का प्रॉपर्टीज होता है। अभी हमने आपको integration स्टार्ट करेंगे जस्ट आपको कंसेप्ट लेक्चर में, तो वहाँ पे जब आप कंसेप्ट लेक्चर को देख लीजिएगा तो सारे क्वेश्चंस इस प्रकार के जो डाउट होंगे आपको समझ में आएंगे। ठीक है, याद रखिएगा कि ये क्या हमारा लीनियर फंक्शन है और वन अपॉन एक्स भी क्या होता है, हमारा लीनियर फंक्शन होता है। तो लीनियर फंक्शन का डिफ्रेंसिएशन जो होगा वो क्या होगा, one upon x linear function है, ये क्या है, एक्स टू the power क्या है, वन का ही फंक्शन है ना, तो इसका हो जाता है लॉग एक्स। यदि एक्स में हम क्या करें, कुछ ऐड कर दे, कुछ एक्स में मल्टीप्लाई कर दे, तब भी हमारा लीनियर फंक्शन ही रहेगा। ठीक है, तब तो वो लीनियर फंक्शन रहेगा, कोई स्क्वायर नहीं बनेगा। यदि यहीं पे वन अपॉन एक्स स्क्वायर हो जाए या फिर x to the power one से ज़्यादा हो जाए, वन पे वन से ज़्यादा कुछ भी क्वांटिटीज हो जाए, तो हम क्या करेंगे, वन लॉग एक्स नहीं लिख पाएंगे, ठीक है। लेकिन यहाँ पे देख सकते हैं कि ये क्या आपका लीनियर फंक्शन है, तो लीनियर फंक्शन का जो integration होगा वो कैसा हो जाएगा आपका, यहाँ पे हो जाएगा log of x plus one, ठीक है। और यहाँ पे आपका जो एक्स है उसका कोफिशिएंट क्या है, वन है, तो इसको हम वन से डिवाइड करें या फिर ना करें कोई फर्क नहीं पड़ता है। तो यही क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा। अब मैच कीजिएगा, ऑप्शन नंबर कौन सा है, x minus log x plus one, option number C is the correct answer, ठीक है। समझ में आ रहा है आपको। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, अब क्वेश्चन नंबर सिक्स की ओर। नंबर सिक्स में लिखा जा रहा है कि integration of sine two x into sine three x into में क्या है आपका डी एक्स है, ठीक है। तो इसको हम two sine A into sine B से इसको तोड़ेंगे। तो सबसे पहले क्या करेंगे, इसको टू साइन ए और साइन बी के टर्म में लाने के लिए वन बाई टू से मल्टीप्लाई और वन बाई टू से डिवाइड करेंगे। तो ये आपका हो जाएगा वन बाई टू से डिवाइड हो गया तो टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो two into sine two x into में क्या हो जाएगा साइन थ्री एक्स इंटू में क्या हो जाएगा, ये आपका डी एक्स तो है वो रहेगा ही, ठीक है। यहाँ पे लिखेंगे integration ऑफ, एक सेकेंड, integration ऑफ, ठीक है, ये क्या हो जाता है two sine x two sine A into sine B क्या हो जाता है आपका बताइए। तो पहला हो जाता है आपका sine A cos A minus B, तो कॉस ए माइनस बी यानी ए, आपको यहाँ पे हम क्या कर सकते हैं थ्री एक्स में से टू एक्स को घटाते हैं तो कितना हो जाएगा आपका एक्स हो जाएगा, तो कॉस एक्स हो जाएगा। फिर माइनस टाइम्स ऑफ क्या लगता है बताइए, माइनस टाइम्स ऑफ लगता है कॉस ए प्लस बी, तो कॉस ए प्लस बी मतलब two x plus three x, तो कितना हो जाएगा आपका फाइव एक्स हो जाएगा। फिर constant of integration d x लगेगा ही, ठीक है। तो आप देख सकते हैं आपका ये बहुत ही आसान अब integration हो चुका है, क्यों, क्योंकि कॉस एक्स का integration आपको आता है, क्या होता है आपका साइन एक्स आता है, हमने इसको फॉर्मूला पर तोड़ लिया, ठीक है। कॉस फाइव एक्स का क्या होता है आपका बताइए, साइन फाइव एक्स हो जाएगा, ठीक है। लेकिन यहाँ पे फाइव से क्या हो जाएगा डिवाइड हो जाएगा, क्यों, क्योंकि इसका कोफिशिएंट क्या है फाइव है, plus constant of integration c लगेगा। आंसर मैच कीजिएगा साइन एक्स बाई टू, चलिए इसको अच्छे से लिख ही देते हैं आपको, sine x by two minus times of sine five x by ten plus constant of integration क्या लगेगा, एक सेकेंड, वो सी लगेगा, ठीक है। अब मैच कीजिए sine x by two minus times of sine five x by ten, option number कौन सा है डी है, क्या है ऑप्शन नंबर डी। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, अब क्या है question number seventh. Number seventh में पढ़िएगा क्या लिखा जा रहा है। नंबर सेवन्थ में लिखा जा रहा है integration of three x plus five to the power seven, ठीक है, three x to the five, three x plus five to the power seven, इसका integration करना है। आप कुछ बच्चे देख के इसको हैरान हो जाएंगे, क्यों हैरान हो जाएंगे, क्योंकि उन्हें लगेगा इसका integration तो सेवन पावर हमें क्या करना पड़ेगा, ए प्लस बी के होल स्क्वायर जैसे हमने पढ़ा है उसका, उसी तरह इसको हम सेवन पावर तक हमें तोड़ना पड़ेगा, then फिर हमें इसका integration करना पड़ेगा। तो ऐसा आपको कुछ नहीं, क्यों, क्योंकि ये क्या आपका लीनियर फंक्शन है। आप देख सकते हैं कि ये थ्री एक्स प्लस फाइव क्या हमारा लीनियर फंक्शन है, तो आप इसको x to the power n के टर्म में भी ट्रीट कर सकते हैं, ठीक है। तो यदि आप इसको x to the power n के टर्म में ट्रीट कीजिएगा तो ये हो जाएगा three x plus five to the power n plus one, यानी सेवन प्लस वन अपॉन क्या हो जाएगा आपका सेवन प्लस वन, और साथ ही में एक्स का जो कोफिशिएंट है उससे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका ये थ्री हो जाएगा, ठीक है। ये क्या हो जाएगा इसका सिंपल integration हो जाएगा, ठीक है। एक लाइन का ही आंसर है। अब इसको क्या कीजिए, आप सॉल्व कीजिए तो three x plus five to the power seven plus one eight हो जाएगा, और नीचे क्या हो जाएगा सात प्लस एक आठ, आठ थ्री का चौबीस। तो मैच कीजिए, plus constant of integration c लगेगा ही, three x plus five to the power eight upon twenty four plus c, option number C is the correct answer.
ठीक है, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर एट्थ की ओर। नंबर एट्थ में लिखा जा रहा है e to the power five x plus three, ठीक है। अब देखिए इस integration को भी देख के आप परेशान होइएगा कि आप सोचिएगा इसको कैसे इंटीग्रेट करें। तो देखिए ये भी क्या आपका लीनियर फंक्शन ही है और आपने e to the power x पढ़ा है, ये भी क्या आपका एक्स जो है यहाँ पे लीनियर है, तो इस कारण से इस पर हम जो e to the power x का होता है वही हम यहाँ पे भी लगा सकते हैं। तो e to the power x का क्या होता है, e to the power x ही होता है, और e to the power five x plus three का क्या हो जाएगा, e to the power five x plus three ही हो जाएगा, लेकिन साथ में यहाँ पे क्या हो जाएगा, जो एक्स का कोफिशिएंट है फाइव, उससे क्या हो जाएगा आपका डिवाइड हो जाएगा। तो अब आंसर मैच कर लीजिएगा, e to the power five x plus three upon five plus c, option number C is the correct answer. ठीक है, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर नाइन्थ की ओर। नंबर नाइन्थ में क्या लिखा जा रहा है, यहाँ पे लिखा जा रहा है कि integration of sec square three x plus five into d x. ठीक है, देखिए ये सारे क्वेश्चंस आपको अच्छे खासे कंसेप्ट सिखा कर जा रहे हैं और कंसेप्ट के लेक्चर पैरेलली वहाँ पे चल रहे हैं, तो आप अगर अच्छे से ध्यानपूर्वक बनाइएगा तो आपको सारे कंसेप्ट आपको मेमोराइज हो जाएंगे, सारे कंसेप्ट आपको समझ में आ जाएंगे और याद हो जाएंगे। ठीक है, और then फिर आपके पास जो भी बुक्स हैं उनको भी आप साथ में बनाते चलिए ताकि आपके more number of questions practice होते रहें। ठीक है, तो इसको कैसे इंटीग्रेट करेंगे, तो देखिए आपने पढ़ा है integration of sec square x का क्या होता है आपका, सेक स्क्वायर एक्स का integration पढ़ा है आपने, टेन एक्स होता है। ठीक है, क्या होता है, टेन एक्स होता है। उसी प्रकार से यहाँ पे भी यही रूल काम करेगा, कैसे, क्योंकि यहाँ पे x to the power one है, यहाँ पे x to the power one है और ये क्वेश्चंस में है, ये भी लीनियर फंक्शन ही है, तो यहाँ पे हम सेम इसी तरीके से लगा सकते हैं। तो ये क्या हो जाएगा आपका टेन हो जाएगा और थ्री एक्स प्लस फाइव हो जाएगा। लेकिन यहाँ पे क्या होगा, जो आपका कांस्टेंट ऑफ integration है ये क्या आपका थ्री, इसे क्या करना पड़ेगा हमें डिवाइड करना पड़ेगा, तो नीचे थ्री हमने लिख दिया plus constant of integration c हो गया। आंसर मैच करेंगे tan three x plus five upon three plus c, option number कौन सा है, A is the correct answer. ठीक है, चलिए बढ़ते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन, हमारा क्वेश्चन नंबर टेंथ, ये हमारा लास्ट क्वेश्चन है। इसको हम कैसे बनाएंगे, देखिए इसको हम कैसे बनाएंगे, तो देखिएगा integration of log x upon क्या है, एक्स है, integration of log x upon क्या है, एक्स है। ठीक है, तो ये आपका हो गया। ठीक है, तो हम इसको कैसे बना सकते हैं, आप सोचिए एक बार इसको हम कैसे बना सकते हैं। तो हम क्या करेंगे, जेड को क्या कर लेते हैं, लॉग एक्स को क्या मान लेते हैं, जेड मान लेते हैं। ठीक है, डिफ्रेंशिएट करेंगे तो डी जेड इक्वल टू क्या हो जाएगा आपका, लॉग एक्स का वन अपॉन एक्स इंटू क्या हो जाएगा, डी एक्स हो जाएगा। ठीक है, तो डी एक्स इक्वल टू क्या हो जाएगा आपका, डी एक्स हो जाएगा आपका एक्स इंटू डी जेड, क्या हो जाएगा, एक्स इंटू डी जेड हो जाएगा। ठीक है, अब integration ऑफ इसको हम क्या करेंगे, इंटीग्रेट करेंगे। अब हमने क्या माना है, लॉग एक्स को हमने जेड माना है, तो ये आपका जेड हो जाएगा, नीचे क्या हो जाएगा, एक्स हो जाएगा, और डी एक्स देखिए अब हमारा जो फंक्शन है वो जेड के टर्म में जा चुका है, तो डी एक्स को हमें डी जेड के टर्म में लाना पड़ेगा। तो डी एक्स का डी जेड के टर्म में क्या लिखा गया है, एक्स इंटू डी जेड लिखा गया है, तो ये एक्स एक्स कर जाएगा, integration of z into d z हो जाएगा। ठीक है, तो जेड का integration क्या होता है, जेड स्क्वायर बाई टू होता है, plus constant of integration c. Z को हमने क्या माना है बताइए, तो जेड को हमने माना है लॉग ऑफ एक्स, तो ये आपका हो जाएगा लॉग ऑफ एक्स का whole square upon two plus c, ये आंसर हो जाएगा। तो मैच कीजिए लॉग ऑफ एक्स का whole square upon two plus c, option number C is the correct answer. ठीक है, क्या हो जाएगा, C is the correct answer. तो इस तरीके से क्या करते हैं, इन सभी क्वेश्चंस को हम बनाते हैं। शायद आपको सभी क्वेश्चन समझ में आए होंगे अच्छे से, किसी भी क्वेश्चन में डाउट नहीं होगा। अगर कोई क्वेश्चन में डाउट रहता है तो आप कमेंट बॉक्स में लिखकर हमसे बिल्कुल पूछ सकते हैं। आपको किसी, किसी भी बुक्स को आप बना रहे हैं, उस बुक्स में आपको कोई प्रॉब्लम है किसी क्वेश्चन में, तो उस बुक्स के क्वेश्चंस का स्क्रीनशॉट खींच कर आप telegram channel पे भेज सकते हैं, वहाँ पे हम आपको क्वेश्चन समय मिलते ही आपको उसके सॉल्यूशंस को दे देंगे, या फिर और भी बच्चे वहाँ पे जुड़े हुए हैं वो भी बच्चे आपके सॉल्यूशंस का आंसर दे पाएंगे, ठीक है। कॉपी बना के आपको स्क्रीनशॉट भेज देंगे, आप उसको देख के समझ लीजिएगा, ठीक है। इस तरह से क्या होगा, आपके में हम लोग में सभी में बॉन्डिंग बना रहेगा और क्या होगा, क्वेश्चंस भी जो आपके प्रॉब्लम होंगे वो आपके सॉल्व होते रहेंगे। तो चलिए रखते हैं इस वीडियो को यहीं पे, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। किसी प्रकार डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। Thanks for watching video, तब तक के लिए बाय बाय।